सो गाइस लास्ट वीडियो में हमने टॉप टेन रेडर्स के बारे में बात किया था एंड इस वीडियो में हम बात करते हैं Top 10 Defenders के बारे में, जिनके पास सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट्स है। टोटल 44 मैचेस कंप्लीट हो चुके हैं, Chennai Leg भी कंप्लीट हो चुका है। कल से शुरू होगा Noida leg and Noida leg शुरू होने से पहले फटाफट Top 10 Defenders पे नजर डाल लेते हैं। शुरुआत करते हैं नंबर 10 के साथ। तो नंबर 10 पे पटना पायरेट्स के कृष्ण धुल है। कृष्ण धुल ने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है, राइट कॉर्नर के डिफेंडर है। इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया कि टॉप 10 के लिस्ट में आ चुके हैं। इन्होंने सात मैचेस खेले जिसमें से एक हाईफाई भी शामिल है। 21 टैकल पॉइंट्स के साथ क्रिश्चियन धुल नंबर 10 पे है। नंबर 9 की बात की जाए तो नंबर 9 पे सुरजीत सिंह है, बेंगलुरु बुल्स के सुरजीत सिंह जो राइट कवर के डिफेंडर है। इन्होंने आठ मैचेस खेले जिसमें से 21 टैकल पॉइंट से दो हाईफाई भी शामिल है एंड सुरजीत सिंह 21 टैकल पॉइंट्स के साथ नंबर 9 पे है। नंबर आठ की बात की जाए तो नंबर आठ पे नितेश कुमार आ चुके हैं। यूपी योद्धास के नितेश कुमार जो राइट कॉर्नर के डिफेंडर है, इन्होंने सात मैचेस खेले जिसमें से इनके पास टोटल 22 टैकल पॉइंट्स है एंड दो हाईफाई भी शामिल है एंड 22 टैकल पॉइंट्स के साथ नितेश कुमार नंबर आठ पे आ चुके हैं। नंबर सात की बात की जाए तो नंबर सात पे पुनेरी पलटन के अभिनेश नटराजन है, राइट कवर के बेहतरीन डिफेंडर। इन्होंने सात मैचेस खेले जिसमें से इनके पास 22 टैकल पॉइंट्स है जिसमें एक हाईफाई भी इन्होंने स्कोर किया है एंड लास्ट वीक भी नंबर सात पे थे एंड इस बार भी रैंक नंबर सेवन पे है। रैंक नंबर सिक्स की बात की जाए तो नंबर छह पे जयपुर पिंक पैंथर्स के अंकुश राठी है। लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर अंकुश राठी ने आठ मैचेस खेले हैं। इन आठ मैचेस में इनके पास टोटल तेईस टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं जिसमें दो हाईफाई भी शामिल है एंड तेईस टैकल पॉइंट्स के साथ अंकुश राठी यहाँ पे रैंक नंबर सिक्स पे है। टॉप फाइव Defenders की तरफ बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, नवीन कुमार कल के दिन इंजर्ड हो चुके हैं। हुआ क्या कि उनका जो राइट नी है वो यहाँ पे ट्विस्ट हो गया जिसके कारण इनको हॉस्पिटल ले जाया गया कल के दिन एंड जो स्कैन्स के रिपोर्ट्स है वो अभी तक नहीं आए, मोस्ट प्रोबेबली कल आ सकते हैं एंड जो भी अपडेट्स आते हैं नवीन कुमार के इंजरी के ऊपर वो मैं आपको सबसे पहले Telegram पे इन्फॉर्म कर देने वाला हूं। तो जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया फटाफट ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports univ seven search कर सकते हो ऐसी पीकेएल के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। नंबर पांच की तरफ बढ़े तो नंबर पांच पे गुजरात जायंट्स के फजल अत्राचली है। लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर फजल अत्राचली ने आठ मैचेस खेले। इन आठ मैचेस में इनके पास टोटल तेईस टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं जिसमें एक हाईफाई भी शामिल है एंड इन तेईस टैकल पॉइंट्स के साथ फजल अत्राचली नंबर पांच पे है। नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर चार पे गुजरात जायंट्स के सोमवीर गुलिया है। राइट कॉर्नर के सोमवीर गुलिया, इन्होंने आठ मैचेस खेले। इन आठ मैचेस में इनके पास चौबीस टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं जिसमें दो हाईफाई भी शामिल है एंड इन चौबीस टैकल पॉइंट्स के साथ सोमवीर गुलिया नंबर चार पे है। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन पे अब आ चुके हैं मोहम्मद रेजा सादलू। लास्ट वीक यहाँ पे रैंक नंबर टू पे थे, अब रैंक नंबर थ्री पे आ चुके हैं। लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर जो कि पुनेरी पलटन की टीम की तरफ से खेल रहे हैं, इन्होंने सात मैचेस खेले। इन सात मैचेस में इनके पास टोटल 25 टैकल पॉइंट्स है एंड 25 टैकल पॉइंट्स में दो हाईफाई भी शामिल है एंड 25 टैकल पॉइंट्स के साथ सादलू नंबर तीन पे है। नंबर दो की बात की जाए तो नंबर दो पे बंगाल वॉरियर्स के शुभम शिंदे है। राइट कॉर्नर के शुभम शिंदे ने आठ मैचेस खेले, जिसमें से एक मैच हाईफाई भी जड़ा था एंड इनके पास टोटल उनतीस टैकल पॉइंट्स है एंड इन उनतीस टैकल पॉइंट्स के साथ नंबर दो पे आ चुके हैं। लास्ट वीक नंबर एक पे थे एंड अब नंबर दो पे आ चुके हैं। एंड नंबर दो पे आने का रीजन क्या है, because number एक पे एक नया डिफेंडर आ चुका है जो कि यहाँ पे साहिल गुलिया है। तमिल थलाइवास के साहिल गुलिया रैंक नंबर वन पे आ चुके हैं, डायरेक्टली रैंक नंबर फाइव से। लास्ट वीक रैंक नंबर फाइव पे थे, अभी चेन्नई लेग था, ज्यादा मैचेस खेले एंड बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। लेफ्ट कॉर्नर के साहिल गुलिया ने आठ मैचेस खेले हैं। इन आठ मैचेस में इनके पास टोटल तीन हाईफाई है and total thirty two tackle points है एंड थर्टी टू टैकल पॉइंट्स के साथ साहिल गुलिया अभी Top 10 Defenders की लिस्ट पे नंबर एक पे है। तो ये है Top 10 Defenders की लिस्ट। टोटल 44 मैचेस कंप्लीट होने के बाद आपका फेवरेट डिफेंडर अभी कौन से रैंक पे है आप कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड कल से स्टार्ट हो जाएगा नोएडा लेग, जिसमें यूपी योद्धास की टीम चार मैचेस खेलने वाली है। आपको क्या लगता है क्या टॉप डिफेंडर चेंज होगा कि नहीं नोएडा लेग कंप्लीट होने के बाद, कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड pro kabaddi का पॉइंट्स टेबल नहीं देखा है चेन्नई लेग कंप्लीट होने के बाद तो लेफ्ट साइड पे आप क्लिक करके देख सकते हो। एंड राइट साइड पे Top 10 रेडर्स का बारे में बात किया है, वो वीडियो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.